Bharat Live देख रहे हैं और अब Bharat Live में जिस खबर को लगातार पिछले 12-13 घंटे से आप मीडिया की सुर्खियों में और राजनीतिक गलियारे में सुन रहे होंगे, देख रहे होंगे, वो खबर निश्चित रूप से एक बड़ी खबर है। खबर ये है कि भारतीय जनता पार्टी क्या परिवर्तन, बदलाव और एक नए एरा में प्रवेश कर चुकी है। मैं Bihar की बात कर रहा हूँ। Bihar में जिस तरह से राजनीतिक वैक्यूम आ गया है, वैक्यूम इसलिए मैं बता रहा हूं कि एक लंबे समय से लगभग 40 वर्षों से Bihar की भारतीय जनता पार्टी को अपने कंधे पर उठाकर चलने वाले सुशील मोदी को अचानक से किनारे कर दिया गया है। सुशील मोदी एक ऐसे नेता रहे हैं जिन्होंने हर कई बार ये प्रमाणित किया है कि वास्तव में भारतीय जनता पार्टी के लिए कितने ज़रूरी हैं सुशील मोदी। आज सुशील मोदी जब शपथ ग्रहण होगा तो वहाँ शपथ ग्रहण में शामिल नहीं होंगे, ऐसा उनके ट्वीट से और पार्टी के निर्णय से नजर आ रहा है। कई नेताओं ने तो सुशील मोदी को उनके इस बार शपथ ग्रहण नहीं करने को लेकर के उन्हें सांत्वना भी दी है, जिसमें गिरिराज सिंह शामिल है और भी कई नेता शामिल हैं। अब भारतीय जनता पार्टी Bihar में एक नए दौर की शुरुआत करने जा रही है। ये बदलाव का दौर है, परिवर्तन का दौर है और परिवर्तन का साफ संकेत इस बार के चुनाव में Bihar की जागरूक जनता ने भी दिया था। लेकिन सुशील मोदी के बिना क्या भारतीय जनता पार्टी का वो महत्व रह पाएगा? हालांकि कहा यह जाता था कि अटल आडवाणी का जब काल खत्म हुआ, जब प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी का नाम आगे किया गया, राजनाथ सिंह ने नाम आगे किया और साथ में जुड़ गए अमित शाह, तो भारतीय जनता पार्टी ने एक वो काम करके दिखाया जिसकी कल्पना कभी अटल आडवाणी ने की थी। जब सदन में अटल जी ने ये बात कही थी कि कभी हम भी पूरे सदन में खचाखच भरे होंगे और जो लोग आज हम पर हंस रहे हैं वो तब हमारे लिए हंसने का कारण बनेंगे। लेकिन खैर ये सब बातें थी। अब Bihar में एक नए युग की शुरुआत हुई है और चर्चा जबरदस्त ढंग से शुरू हो गई है। क्या सुशील मोदी जैसा मैनेजमेंट स्किल किसी और में है? क्या तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी ये कर सकेंगी? स्थितियां और वक्त सबका फैसला करते हैं। सुशील मोदी का अचानक से Bihar भाजपा के मुख्य किरदार से अलग हो जाना, पटाक्षेप हो जाना, इस बात की अब संशय पैदा कर रहा है कि Bihar में क्या राजनीति में बहुत बड़ा परिवर्तन आने वाला है। जिस परिवर्तन की हम चर्चा लगातार कर रहे थे कि इस बार Bihar एनडीए में चेहरे के रूप में सुशील मोदी नहीं दिखेंगे और निश्चित रूप से सुशील मोदी का नहीं दिखना इस बात को प्रमाणित करता है कि नीतीश कुमार की भी शक्ति आधी हो जाएगी। बिना सुशील मोदी के नीतीश कुमार का कल्पना पिछले पंद्रह वर्षों से तो राजनीति में नहीं किया जा सकता था। सुशील मोदी साय की तरह नीतीश कुमार के बने रहे, भले ही जदयू के नेताओं ने नीतीश कुमार का डिफेंड नहीं किया, नीतीश कुमार के सामने उतना मजबूती से नहीं खड़ा हुए जितना मजबूती से सुशील मोदी खड़ा हुए। कहने के लिए तो बहुत कुछ बातें हो रही थी, जब सत्ता में थे तो बहुत तरह की बातें सामने आ रही थी, कहा यह जा रहा था कि सुशील मोदी लॉबिंग करते हैं, लेकिन यही सुशील मोदी अचानक से जब भारतीय जनता पार्टी अपने सबसे महत्वपूर्ण और ऊंचे दौर में गुजर रही, सबसे ऊंचे मुकाम पर थी, तब नरेंद्र मोदी को बिहार की जनता ने नकार दिया था, लेकिन वही सुशील मोदी भारतीय जनता पार्टी को सत्ता वापस करके लाए थे, वापस करके दिया था। क्या ऐसे सुशील मोदी अब चुप बैठेंगे? ये सवाल बड़ा है। इस सवाल के साथ हम लगातार आपसे बातें कर रहे हैं। सुशील मोदी की कमी किसको खलेगी, किसको नहीं खलेगी, कितने लोग सुशील मोदी विरोधी अब आगे बढ़ करके भारतीय जनता पार्टी को और बड़े-बड़े मुकाम हासिल करवाएंगे, ये तो वक्त बताएगा। पर वर्तमान समय में जब आप शपथ ग्रहण कर रहे होंगे नीतीश कुमार, तो उनके चेहरे पे उनकी आंखें लगातार खोज रही होंगी, कहाँ है सुशील मोदी। बिल्कुल सुशील मोदी की प्रासंगिकता कम नहीं होती है। भले ही भारतीय जनता पार्टी ने सुशील मोदी को किनारे रख दिया हो, लेकिन सुशील मोदी वो शख्स हैं जब जब ज़रूरत महसूस होगी, एक महीन लकीर पे ये सरकार चल रही है, बहुत ही मार्जिनल बहुमत है जो कभी भी डगमगा सकता है, और जब जब डगमगाएगा सुशील मोदी की याद बहुत आएगी। नीतीश कुमार के लिए बहुत ही कठिन दौर है और उन्हें बिहार के विकास में जो वादे किए गए हैं 2020 के चुनाव में, उन वादों को पूरा करने में जहां एक तरफ उनके पुराने साथी और हनुमान सुशील मोदी उनके साथ नहीं होंगे, वहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए भी बड़ा मुश्किल होगा चीज़ों को सामंजस्य के साथ स्थापित करके आगे बढ़ना। अब ये मुद्दा और ये मामला निश्चित रूप से चर्चा का विषय बनता जा रहा है और जैसे ही शपथ ग्रहण हो जाएगा, सुशील मोदी उस शपथ ग्रहण समारोह के हिस्सा तो होंगे पर शपथ नहीं ग्रहण करेंगे। ये एक बड़े लंबे समय के बाद बिहार की राजनीति में होगा। 2015 में जब वो शपथ ग्रहण समारोह के बाहर बैठे हुए थे, शपथ ग्रहण नहीं किया था, तो दो साल से भी कम में उन्होंने सरकार बदल दी थी। क्या एक बार फिर से सुशील मोदी अपनी उस कुर्सी के लिए आगे रणनीति और राजनीति करेंगे? देखने वाली बात होगी कि भारतीय जनता पार्टी क्या एक्शन लेती है और सुशील मोदी को मोदी को कितना सम्मान देती है, कैसे वो सामंजस्य बिठा करके सुशील मोदी और अन्य लोगों की बातों में बाहर निकल करके केंद्रीय नेतृत्व एक बार फिर से बिहार के विकास की तरफ अग्रसर करता है। सबसे बड़ी समस्या नीतीश कुमार के लिए है और ये बातें अब धीरे-धीरे सामने आने लगी हैं, क्योंकि खुद नीतीश कुमार ने ये बातें स्वीकार की है कि वो नहीं बनना चाहते थे मुख्यमंत्री, भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें ज़बरदस्ती बनाया है।
अब देखना होगा कि क्या कुछ होता है आगे। आज शपथ ग्रहण है और हमारी नज़र एक एक छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी घटनाओं पर है। सुशील मोदी भले ही शपथ ग्रहण का हिस्सा नहीं हो, Nitish कुमार के साथ इस बार वो नहीं उप मुख्यमंत्री बन रहे हो, लेकिन उन्हें भुलाया और उन्हें किनारे करके कल्पना करना थोड़ा सा अभी के समय में मुश्किल हो रहा है। जुड़े रहें Bharat Live के साथ, खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। नमस्कार। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।